Hello Everyone, आज के इस वीडियो सेशन में जो है हम बात करने वाले हैं मापक यंत्र एवं पैमाने के बारे में। ठीक है, जैसा कि आप लोग जो है हमारे इस प्रीवियस वीडियो में देखे होंगे, फिजिक्स के अंतर्गत जो है हम लोग देखे थे स्थूल पदार्थों के गुण यानी कि प्रॉपर्टीज़ ऑफ जो है सॉलिड के बारे में। ठीक है, जिसमें हम काफ़ी डिटेल में देखे थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मापक यंत्र और उसके पैमाने क्या है, यानी कि कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट होंगे और उस इंस्ट्रूमेंट से क्या-क्या मेज़र किए जाते हैं, उन सभी चीज़ों को जो है हम देखेंगे आज के इस वीडियो सेशन में। ये वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, खास करके हम उन स्टूडेंट की बात कर रहे हैं जो ro aro का प्रिपरेशन कर रहे हैं या जो है स्टेट pcs की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक चीज़ ध्यान से समझो कि इससे एक या दो क्वेश्चन हमेशा देखा गया है अब तक के प्रीवियस ईयर के पेपर अगर उठा के देखोगे तो पूछ पूछ लिया जाता है, चाहे वो आईएएस का एग्ज़ाम हो, चाहे पीसीएस का एग्ज़ाम हो, चाहे ro aro का एग्ज़ाम हो, कोई छोटे लेवल का भी एग्ज़ाम हो, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये जो सेशन करने के लिए, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। चैनल में नए व्यूअर्स हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले देखेंगे कि इधर जो है हम क्या किए हैं, एक साइड जो है हम उपकरण लिखे हैं और दूसरी साइड जो है ये वाला जो हिस्सा होता है वो उस उपकरण का कहाँ पे हम लोग प्रयोग करेंगे उसके बारे में हम देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला जो हमारे पास है वो है अल्टीमीटर। ठीक है, अल्टीमीटर उपकरण का प्रयोग जो है ऊंचाई मापक यंत्र इसको कहा जाता है। ये खास करके जो विमान होते हैं यानी कि जो एरोप्लेन वगैरह उड़ते हैं उनकी जो है ऊंचाइयों को मेज़र करने के लिए जो है जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है उसे अल्टीमीटर कहते हैं। तो अल्टीमीटर का यूज़ उपयोग कहाँ पे किया जाता है, तो विमान की ऊंचाइयों को मेज़र करने के लिए जो है ये इस्तेमाल किया जाता है। उसी के बाद अमीटर आता है। कई बार कंफ्यूज करने के लिए दोनों साथ में देते हैं तो बच्चे कंफ्यूज होकर के जो है गलत टिक करके चले आते हैं गलत ऑप्शन पे, तो ये भी ध्यान से देखना है। अमीटर का यूज जो है विद्युत धारा मापक यंत्र है, यानी कि ये जो है इलेक्ट्रिसिटी को मेजर करना करने वाला यंत्र है जिसको हम अमीटर बोलते हो। ठीक है, उसके बाद आता है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर जो है वायु वेग मापी यानी कि वायु की वेग क्या होगी उसको मेजर करता है। ऑडियोमीटर जो है काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है ऑडियोमीटर और ओडोमीटर। तो ऑडियोमीटर जो है ध्वनि की तीव्रता मेजर करने के लिए होता है, जबकि जो है ओडोमीटर जो है किसी वाहन की दूरी जो है मेजर करने के लिए किया जाता है। तो याद रखना यहाँ पे जो ये ऑडियोमीटर है, ठीक है, तो एक होता है ये ध्वनि को मेजर करने के लिए, एक होता है स्पीडोमीटर, यहाँ पे नहीं है लेकिन मैं देख यहाँ मेंशन कर रहा हूँ स्पीडोमीटर, जो किसी भी गाड़ी का स्पीड बताता है। अगर आप देखेंगे तो कार वगैरह में जो है ये दोनों मेंशन रहता है, ऑडियोमीटर और स्पीडोमीटर, ठीक है। जो सॉरी ऑडियो नहीं है, ऑडोमीटर, ठीक है, ऑडोमीटर और स्पीडोमीटर। ऑडोमीटर क्या करता है, वो डिस्टेंस को बताता है कि आपकी गाड़ी कितनी दूरी तय कर ली गई, वो ऑडोमीटर होगा। और स्पीडोमीटर जो है स्पीड को बताता है, ठीक है, कि जो है क्या है कि कितनी स्पीड उस गाड़ी की है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है ऑडियो, ऑडियो का मतलब होता है ऐसे साउंड से रिलेट करना, ऑडियो कैसेट या ऑडियो से ऐसे समझना, तो ये लिंक करना तो पता चल जाएगा कि हाँ ये ध्वनि से है। ऑडियो जो है ऑडियोमीटर के से ध्वनि की तीव्रता मेजर करने का एक इंस्ट्रूमेंट है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बैरोमीटर, बैरोमीटर जो है वायुमंडलीय दाब के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वायुमंडलीय दाब को, दाब का measurement करना तो बैरोमीटर का इस्तेमाल करेंगे। कोलोरोमीटर मतलब पदार्थ की आंतरिक एवं बाह्य ऊष्मा, ठीक है। कैलोरीमीटर, कैलोरीमीटर का यूज जो है किसी भी पदार्थ की इंटरनल जो हीट है और एक्सटर्नल हीट को हम देखेंगे, तो ये कह रहा है पदार्थ की आंतरिक और बाह्य ऊष्मा की मात्रा को मेजर करने के लिए जो है कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर कैसे, कैलोरीमीटर का मतलब है कैलोरी से याद रखना, ठीक है, क्योंकि उष्मा का जो यूनिट होता है वो कैलोरी में हम लोग मेजर करते हैं, तो उसको हम लेंगे कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर किसी भी पदार्थ की बाह्य ऊष्मा कितनी है और उसकी आंतरिक ऊष्मा कितनी है उसके बारे में जो जिस इंस्ट्रूमेंट से हम लोग पता लगाएंगे वो कैलोरीमीटर है। और एक है कोलोरोमीटर, ठीक है, ये कैलोरीमीटर है, ये कोलोरोमीटर है। कोलोरोमीटर जो है कलर से आप इसको समझिएगा, ठीक है, कलर, ठीक है, कलर से इसको समझना है तो कलर मतलब रंग, ठीक है, रंगों की तीव्रता मेजर करने के लिए कोलोरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि कैलोरीमीटर जो है किसी पदार्थ की आंतरिक और बाह्य ऊष्मा की बारे में जो है ये पता लगाया जाता है, ठीक है, कितनी उसकी मात्रा में क्या है। उसके बाद जो है ये हो गया क्रायोमीटर, एक प्रकार का थर्मामीटर, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, कैलोरीमीटर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे किसी भी पदार्थ की जो है क्रायोमीटर जो है एक थर्मामीटर होता है जो किसी भी चीज़ की जो है निम्न ताप को मेजर करने के लिए किया जाता है, यानी कि मिनिमम टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जो हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, क्रायोमीटर का जो डिवाइस है क्रायोमीटर, उसको इस्तेमाल करने करके जो हम पता लगाएंगे। अब हम यहाँ पे इस वाले सेक्शन में आते हैं, तो ये वाला जो है इधर साइड उपकरण लिखा हुआ और ये इस साइड जो है डैश के उस साइड जो उसका उपयोग के बारे में डिस्कस किया गया है। तो पहला जो डायनामो की बात करते हैं यहाँ पे, तो डायनामो देखो, डायनामो को भी हम जनित्र के नाम से, जनित्र के नाम से भी जानते हो, ठीक है, इसे जनरेटर भी कहते हो। अधिकतर जो है कोई फंक्शन वगैरह में जनरेटर वगैरह लगाया जाता है, जिसका काम होता है कि वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करना, ठीक है, यानी कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना जो है किसका, डायनेमो का होता है, यानी कि ये जो है एक तरह का डिवाइस है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। उसके बाद आता है अगला जो है हमारे पास है इलेक्ट्रोस्कोप। इलेक्ट्रोस्कोप जो है किसी भी निकाय में, किसी भी सिस्टम में विद्युत की उपस्थिति का पता लगाने के लिए, यानी कि सोचो कि कोई आ, कई बार चेक करने आते हैं जो इलेक्ट्रिशियंस होते हैं, उनके पास इलेक्ट्रोस्कोप होता है, तो वो उस डिवाइस से पता लगाते हैं कि हाँ इस सिस्टम में, इस जो है सिस्टम में जो है इलेक्ट्रिसिटी है कि नहीं है, ये पता लगाने के लिए जो है इलेक्ट्रोस्कोप का वो यूज़ करते हैं, ठीक है। एंडोस्कोप, यहाँ पे देखो डायनामो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है मैं टिक लगाते स्टार बनाते चल रहा हूँ। डायनामो भी, ये एंडोस्कोप जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शरीर के आंतरिक अंगों का या इंटरनल ऑर्गन के बारे में निरीक्षण करने के लिए जो हम लोग जिस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं, जिस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं वो क्या है, वो है डायनामो, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, सॉरी एंडोस्कोप, ठीक है, एंडोस्कोप से शरीर की आंतरिक अंगों का निरीक्षण किया जाता है। फैदोमीटर, फैदोमीटर जो है ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे जो समुद्र की गहराई नापी जाती है, फैदोमीटर से समुद्र की गहराई नापी जाती है। गैल्वेनोमीटर ये भी इंपॉर्टेंट है, गैल्वेनोमीटर से विद्युत धारा की विद्युत धारा मापी यंत्र कि कितनी धारा जो उसमें जा रही है। उसके बाद देखो यहाँ से लगभग लगभग जो है ये सारे इंपॉर्टेंट हैं फोटोमीटर को छोड़ करके, ठीक है। तो ये ये सारे इंपॉर्टेंट है। जैसे हाइड्रोमीटर एग्जाम में पूछा गया है, तो हाइड्रोमीटर की से ये सोचना कि किसी भी द्रव का जल के सापेक्ष जो है उसकी घनत्व की घनत्व को मेजर करना जो है हाइड्रोमीटर कहलाता है। हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर वायुमंडल के सापेक्षिक आर्द्रता की वायुमंडल में कितनी उस चीज़ की वायुमंडल में कितनी आर्द्रता है उसको मेजर करने के लिए हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। लैक्टोमीटर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लैक्टो से समझ लेना, जहां कहीं भी लैक्ट लग जाए, लैक्ट वर्ड समझ लेना कि वहां पे जो है दूध की बात कर रहा है, तो लैक्टोमीटर में दूध की शुद्धता की measurement यानी प्योरिटी ऑफ मिल्क को मेजर करने के लिए जो है ये किया जाता है। लक्स मीटर जो है ये प्रकाश की तीव्रता के लिए है। ऑडोमीटर मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, किसी भी वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मेजर किया जाता है। फोटोमीटर जो है प्रकाश की तीव्रता के लिए मापन करने वाला यंत्र है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं पोटेंशियोमीटर जो होता है वो किसी सेल के ईएमएफ को मेजर करता है, ठीक है। किसी भी सेल के ईएमएफ को मेजर करने के लिए जो है पोटेंशियोमीटर का जो है उप, उपकरण का उपयोग करते हैं। ईएमएफ का मतलब होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ये भी याद रखना, इसका फुल फॉर्म होता है विद्युत वाहक बल जिसको कहते हो। तो उसको किसी सेल के अंदर कितना ईएमएफ वगैरह है इसको मेजर करने के लिए जो है पोटेंशियोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, जितना हो सके इसको जितनी बार हो सके इसको लर्न करना है, क्योंकि इतनी बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि मत पूछो, ठीक है। पायरोहिलियोमीटर से जो है जो सौर विकिरण है उसको मेजर किया जाता है। पायरोहिलियोमीटर अगर जो है घटना चक्र है आपके पास तो आप उससे देखें तो इतने बहुत ज़्यादा ये ये वाला क्वेश्चन पूछा गया, पायरोहिलियोमीटर जो है क्या होता है, ठीक है। तो सौर विकिरण से मेजर करने के लिए जो है पायरोहिलियोमीटर उपकरण का यूज किया जाता है, ठीक है। पायरोमीटर का यूज जो है हम देख यहाँ पे देखेंगे उच्च उच्च तापमान यानी कि हाई टेम्परेचर मेजर करने के लिए ये किया जाता है। जबकि इसके पहले हम देख चुके हैं क्रायोमीटर के लिए जो है एक ऐसा थर्मोमीटर होता है जो निम्न तापमान को मेजर करने के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो ये याद रखना पायरोमीटर एक ऐसी डिवाइस है जिसका यूज जो है उच्च तापमान मेजर करने के लिए किया जाता है। रेन गेज, रेन गेज जो है वैसे ही भी पता है रेन का मतलब होता है वर्षा, ठीक है। वर्षा की मात्रा को मेजर करने के लिए जो है रेन गेज डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है। स्फिग्नोमैनोमीटर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ भी, ठीक है। जो स्फिग्नोमैनोमीटर है उसका यूज जो है रक्तचाप यानी कि बीपी के लिए किया जाता है, यानी कि ब्लड प्रेशर के लिए जो है यूज किया जाता है स्फिग्नोमैनोमीटर के लिए। आपको पता होगा कि बीपी में दो चीज़ होता है। ए, अच्छा एक चीज़ बताओ, बीपी में जो है क्या होता है कि कौन से मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, ये भी होता है स्फिग्नोमैनोमीटर में कौन सा मेटल का, तो याद रखना एचजी मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि पारा, ठीक है, मरकरी का इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 80 एम एम एच जी, ठीक है, और 120 एम एम एच जी होता है, ठीक है। यानी कि सबसे अगर इसकी बात करें तो यानी कि जो होना चाहिए ब्लड प्रेशर का वो इसी के बीच में होना चाहिए, 80 एम एम एच जी और 120 एम एम एच जी के बीच ही होना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को 80 एम एम एच जी से नीचे है तो उसका बीपी क्या होगा, बीपी जो है लो होता है, ठीक है। और इससे अगर ऊपर 120 एम एम एच जी से तो बीपी क्या हो जाएगा, बीपी जो है हाई हो जाएगा, ठीक है। तो बीपी जो है 120 एम एम एच जी से ऊपर रहा तो हाई हो जाएगा, 80 एम एम एच जी से नीचे रहा तो उसे लो ब्लड प्रेशर कहेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे स्पिग्नो यानी कि स्पिग्नोमैनोमीटर किसको बताएगा, किस ऐसा डिवाइस जो रक्तचाप को मेजर करता है यानी कि ब्लड प्रेशर को मेजर करता है वो स्पिग्नोमैनोमीटर होगा। विस्कोमीटर, ये ये याद रखना विस्कोसिटी से लेकर के है, और विस्कोसिटी का मतलब होता है श्यानता किसी भी तरल में, ठीक है, किसी भी लिक्विड में श्यानता को measurement करने के लिए जिस डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है वो विस्कोमीटर होता है। वाइंड वेन, ठीक है, तो वाइंड वेन जो है किसके लिए होता है, पवन की दिशा को मेजर करने के लिए, ठीक है। तो याद रखना वाइंड वेन जो है पवन की दिशा को मेजर करने के लिए होता है। तो अगर हम इस वाले सेक्शन में देखें इंपॉर्टेंट क्या हमारे लिए, तो पोटेंशियोमीटर, पायरोमीटर, उसके बाद स्फिग्नोमैनोमीटर, ये तीन चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पायरोहिलियोमीटर, स्फिग्नोमैनोमीटर है। तो हम जो है आज के इस वीडियो में जो है हम लोगों ने अच्छे से कवर किया कि कौन-कौन से उपकरण हैं इंपॉर्टेंट हमारे लिए और उसके कौन से डिवाइस हैं जो एग्ज़ाम में जो है पूछ ली जाते हैं कि डिवाइस का नाम बताओ कि इससे क्या मेज़र किया जाता है, ठीक है। तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आया होगा, क्योंकि ये वीडियोस जो है बहुत इंपॉर्टेंट। अगर प्रीवियस ईयर का पेपर उठाओ तो एक क्वेश्चन जो है जीएस में साइंस यानी कि फिजिक्स के अंतर्गत जो यहाँ से ज़रूर पूछा हुआ मिलेगा, ठीक है। तो इसको जो है अच्छे से दो तीन बार जो है वीडियो को जो है देखो, पास करके जो नोट्स बना लो, ताकि जो है आने वाले टाइम में, ठीक है, आपको, आपके लिए हेल्पफुल हो, ठीक है। Thank you so much.